बहरहाल अब हम जरा देश लौट कर आते हैं, बात किसानों की करते हैं। Master Stroke की जो हमारी अगली रिपोर्ट है वो किसान आंदोलन से जुड़ी हुई है। कल सरकार और किसान संगठनों के बीच अगले दौर की बैठक होनी है। सरकार ने आज फिर कहा है कि वो खुले मन से बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन किसानों के तेवर देखकर कल की बैठक में भी हल निकलने की उम्मीद तो नहीं लग रही है। इस बीच आज Tikri Border के पास एक ऐसी तस्वीर सामने आई जो आपको देखनी चाहिए। देखिए।
दिल्ली में किसानों के आंदोलन वाले मोहल्ले से कुछ दूरी पर Tikri Border पर आजकल एक अमेरिकी गांव नजर आ रहा है। अमेरिकी गांव हम इसे इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहां पर 4000 से ज्यादा किसानों के रहने का इंतजाम है और जिस बिल्डिंग में ये सारी व्यवस्था की गई है उसके बोर्ड पर लिखा है पिंड कैलिफोर्निया, यानी गांव कैलिफोर्निया। इस पिंड कैलिफोर्निया में सिर्फ आंदोलन करने वाले किसानों की रिहाइशी नहीं है, बल्कि उन्हें सहूलियत देने वाले तमाम तरह के इंतजाम भी हैं। मन करे तो कोई खेल खेलिए और कुछ भी न करने का मन हो तो संगत में जाकर भजन कीर्तन सुनिए।
ਰਾਗੀ ਜਥੇ ਕੀਰਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਉਚਾਰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ।
आपको मिलवाते हैं उस शख्स से जिसने कैलिफोर्निया से आकर यह सारा इंतजाम किया है।
कैलिफोर्निया नाम इसलिए रखा कि वो हमारे एक पॉलिटिशियन है पंजाब से, जो पंजाब को कैलिफोर्निया बनाने का सपना देखते हैं, तो वो सपना पूरा करने के लिए कि इस कैलिफोर्निया में क्या क्या होना चाहिए वो दिखाने के लिए हम यहाँ पे हैं। और नाम भी इसलिए रखा है, यहाँ पे हेल्थ केयर, एजुकेशन और बेसिक राइट जो है हर एक का कि रात को छत उसके सिर पे होने चाहिए, वो दे रहे हैं।
कैलिफोर्निया के नाम वाला ये गांव बहादुरगढ़ के जिस इलाके में बसाया गया है वहां एक बस अड्डे की इमारत है और उसी में ये सारा इंतजाम कर दिया गया है। यहां पर किसानों के रहने के लिए कई कमरे मौजूद हैं। वॉशरूम में इलेक्ट्रिक गीजर लगाए गए हैं, वॉशिंग मशीन का भी इंतजाम किया गया है, वॉलीबॉल और क्रिकेट खेलने की व्यवस्था है, जरूरत के मुताबिक मेडिकल सुविधाएं भी हैं। लेकिन इन तमाम इंतजामों के लिए पैसा कहां से आ रहा है, यह सवाल पूछने पर डॉक्टर सवाई मान सिंह भड़क जाते हैं।
डॉक्टर की पता आपको तनख्वाह होती है 5-6 लाख डॉलर और उसको आप मल्टीप्लाई कर दिए 70, तो वो बनती है हमारी एक 3-4 करोड़ तनख्वाह है एक साल की डॉक्टर कार्डियोलॉजिस्ट की, ठीक है ना। वो तनख्वाह छोड़ के हम यहाँ पे आए हैं। और बड़ी बात, हम पे धब्बा लगता है बाहर वाले लोगों पे, हमको खालिस्तानी बोल देते हैं। जो लोग इस देश के लिए मरे, जाने दी, उन लोगों को आप खालिस्तानी बोलते हो, कितनी शर्म वाली बात है।
इस गांव में कोई आंदोलन जैसा माहौल नहीं है, कहीं कोई नारेबाजी भी नहीं हो रही, लेकिन इस गांव से कुछ दूरी पर Tikri Border पर किसानों का विरोध प्रदर्शन चल रहा है।
उधर Singhu Border पर भी किसान अपनी मांगों को लेकर पहले की तरह डटे हुए हैं। इस बीच आज की सबसे बड़ी खबर यह आई कि सुप्रीम कोर्ट ने मामले के समाधान के लिए 4 सदस्यों की जो कमेटी बनाई थी, उसमें से भूपिंदर सिंह मान ने खुद को अलग कर लिया। उन्होंने एक बयान जारी करके कहा, एक किसान और संगठन का नेता होने के नाते मैं किसानों की भावना जानता हूं। मैं इसके लिए कितने भी बड़े पद या सम्मान की बलि चढ़ा सकता हूं। मैं खुद को इस कमेटी से अलग करता हूं। किसान संगठनों ने मान के फैसले का स्वागत किया है, लेकिन यह भी साफ कर दिया कि उनके लिए किसी कमेटी का कोई मतलब नहीं। वो अभी भी अपनी मांग पर अड़े हैं।
भाई वे उस विचारधारा के लोग थे जो बिलों का समर्थन जो कर रहे थे, वे वही तो थे। उनको लगा कि मुझे कमेटी में नहीं रहना चाहिए तो इस्तीफा दे दिया उन्होंने, ठीक करा। हम तो अपना आंदोलन चला रहे, सरकार से हमारी डिमांड है कि बिलों को वापसी लो, उन्हीं से ही हमारी डिमांड रहेगी।
अब पूरे देश की नजर कल होने वाली किसान संगठनों और सरकार की बैठक पर है। आज खबर आई कि कल दोपहर 12 बजे ये बैठक होनी है। कल की बैठक में दोनों पक्षों के बीच बात बनेगी या नहीं, इसे लेकर संदेह बना हुआ है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।